स्तुते। इस पवित्र कार्तिक मास में प्रायः संपूर्ण भारतवर्ष में बहुत बड़े पैमाने पर दीपोत्सव किया जाता है। अभी-अभी अयोध्या में भी कई लक्ष दीपोत्सव संपन्न हुआ। काशी क्षेत्र में गंगा के किनारे हर साल दीपोत्सव संपन्न होता है। दीपोत्सव के बारे में आप सब लोग जानते हैं। प्रत्येक व्यक्ति के घर में जब भी भगवान भगवती की पूजा प्रारंभ होना है, वो दीपोत्सव के साथ संपन्न होता है। दीप जो ज्योति है, ये भगवान का प्रत्यक्ष स्वरूप माना जाता है। इस संसार में जितने भी प्रकाश है, उसी परब्रह्म परमात्मा का ही एक अंश के रूप में प्रपंच में प्रकाशित होते हैं। यद्भासा भासते विश्वम यत्सुखे नानुमोदते नमस्तस्मै गुणातीत विभवाय परात्मने। जिस परब्रह्म परमात्मा के प्रकाश से ही सूर्य चंद्रादि प्रकाश भी प्रकाशित होते हैं, इसलिए भगवान का मूल स्वरूप जो ज्योति रूप है, वह भगवान के ज्योति रूप प्रत्येक जीवात्मा के हृदय में आत्म ज्योति के रूप में प्रकाशित होता है। इन बाहर के प्रकाश के संदर्भ में हम लोग अपने प्रकाश को भूल जाते हैं, समझ नहीं पाते हैं। अत्रायं पुरुषः स्वयं ज्योतिः इस उपनिषद वाक्य के भाष्य करते समय जगतगुरु शंकराचार्य कहते हैं, स्वप्नावस्थाम अधिकृत्य इदम आम्नायते। हमें तीन अवस्थाएं होती है, जागृत, स्वप्न और सुसुप्ति। जागृत अवस्था में सूर्य के प्रकाश से, रात्रि में दीपों के प्रकाश से हम लोग व्यवहार करते हैं। जब जीवात्मा सो जाता है उसमें सारे प्रकाश को बुझा करके पूरा अंधेरा करके सो जाता है। फिर भी स्वप्नावस्था में कुछ न कुछ पदार्थ को वो प्रत्यक्ष देखता है। वस्तुओं को देखने के लिए प्रकाश की आवश्यकता होती है। न तत्र सूर्यो भाति न चंद्र तारकम नेमा विद्युतो भान्ते कुतोयम अग्निः। हम स्वप्नावस्था में जिन वस्तुओं को देखते हैं वहाँ न सूर्य का प्रकाश है, न चंद्रमा का प्रकाश है, न किसी विद्युत दीपों का प्रकाश है। इन सभी प्रकाशों के अभाव स्थिति में भी हम कुछ वहाँ देखते हैं तो देखने के लिए हमारा आत्म प्रकाश ही वहाँ पे लिए साक्षी बनता है। इसलिए बाहर दीपों को जला करके हमारे bhakthi tv के नरेंद्र बाबू चौधरी, रमा देवी अपने संबंध संचालक मंडलियों को लेकर के प्रतिवर्ष कार्तिक मास में कोटि दीपोत्सव करते हैं। काशी से कई बार हम आकर के इस समारंभ में भाग लिया है। तो बहिरंग में कोटि दीपोत्सव करने का दो प्रयोजन।